अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप ठीक हैं। मैं हूँ उस्तानी फरहनाज और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। इस सबक में हम ज़िद यानी ऑपोजिट पर काम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप मुझे चंद फ़ैलों की मिसालें दीजिए। आना, जाना, पढ़ना, लिखना, पकड़ना, सोना, उठना, देखना, बैठना, छोड़ना, जागना, हंसना, रोना, खरीदना, बेचना, लेना, देना। जी हाँ बच्चों, शाबाश। अब ये दो फ़ैल देखिए। आना, जाना। आना का मतलब क्या है बच्चों? Venir। जी हाँ। और बताइए जाना का मतलब है aller। ये दोनों फ़ैल हैं आना और जाना, लेकिन ये दो फ़ैल एक दूसरे की जिद हैं। तो आना की जिद है जाना, आना, जाना। आना की जिद है जाना। देखिए बच्चों, जिद बताने के लिए कौन सा निशान इस्तेमाल किया गया है? ये निशान जिद के लिए इस्तेमाल होता है।
आप जानते हैं ना बच्चों, आना और जाना फ़ैल है। उर्दू में जितने फ़ैल हैं वो ना से ख़त्म होते हैं। आना और जाना फ़ैल है और एक दूसरे की ज़िद भी है। अब आइए इसी तरह और फ़ैलों की ज़िद देखते हैं। उठना, बैठना। तो उठना की ज़िद है बैठना। चलिए एक तीसरी मिसाल देखते हैं। आप पहले तस्वीर देखिए, फिर बताइए ये कौन सा फ़ैल है। लड़की क्या करती है? लड़की हंसती है। तो फ़ैल है हंसना। तो बताइए फ़ैल हंसना की ज़िद क्या होगी? जी हाँ, रोना। तो इसे निशान के साथ कैसे लिखेंगे? ये ज़िद का निशान है। ठीक है बच्चों, ये जुमला देखिए, असलम आता है। अगर कहा जाए आता है की ज़िद लिखिए तो हमारा जवाब क्या होगा? असलम जाना? नहीं। देखिए बच्चों, आता है फ़ैल आना से है। आना की ज़िद है जाना। और यहाँ जुमला अगर है असलम आता है और हमें आता है की ज़िद लिखना है तो जवाब इस तरह होगा, असलम जाता है।
यहाँ चूंकि जुमले में फ़ैल है, आता है तो जिद में जवाब जाता है होगा। असलम आता है, इसकी जिद होगी असलम जाता है। इसी तरह अगर जुमला है असलम आएगा और हमें आएगा की जिद लिखनी हो तो जवाब क्या होगा? क्या हम कहेंगे असलम जाना या असलम जाएगा? गौर से देखिए, जुमले में फ़ैल है आएगा तो आएगा ज़माना मुस्तकबिल में है। तो अगर फ़ैल ज़माना मुस्तकबिल में है और हमें फ़ैल की ज़िद लिखनी है तो हम फ़ैल की ज़िद भी ज़माना मुस्तकबिल में ही लिखेंगे। असलम आएगा। आएगा की ज़िद है जाएगा। असलम आएगा। ज़िद में असलम जाएगा। ठीक है बच्चों? ये देखिए बच्चों, आना की जिद है जाना। आता है की जिद बताइए। जाता है। जी हाँ। आएगा की जिद जाएगा। आती है की जिद है जाती है। आएगी की जिद जाएगी। तो याद रखिए, फैल की जिद अगर लिखनी है तो ज़रूर गौर कीजिए कि फैल किस ज़माने में है।
ज़माने के मुताबिक ही फ़ैल की ज़िद लिखिए। मसलन, आता है, जाता है, आएँगी, जाएँगी, आना, जाना। ठीक है बच्चों? हंसना की जिद है रोना। अब ये जुमला देखिए, बच्चे रोते हैं। अगर जुमले के मुताबिक हमें रोते हैं की जिद लिखनी हो तो जवाब क्या होगा? क्या हम कहेंगे बच्चे हंसता है या बच्चे हंसती हैं? हरगिज नहीं। बच्चे रोते हैं। बच्चे जमा मुज़क्कर में है तो रोते हैं की जिद लिखते वक्त हमारा जवाब भी जमा मुज़क्कर में ही होगा। बच्चे रोते हैं जिद में जवाब होगा बच्चे हंसते हैं। अब आइए बच्चों, हम चंद फ़ैलों की जिद सीखते हैं। आना की जिद है जाना, हंसना की जिद है बताइए रोना। जी हाँ। अब इसी तरह सोना की जिद है जागना, पकड़ना की जिद है छोड़ना, लेना की जिद है देना, खरीदना की जिद है बेचना, बनाना की जिद है तोड़ना, उठना की जिद है बैठना, जीना की जिद है मरना, जीतना की जिद है हारना।
फिर से फैलों की ज़िद पढ़ते हैं। आना, जाना, हंसना, रोना, सोना, जागना, पकड़ना, छोड़ना, लेना, देना, खरीदना, बेचना, बनाना, तोड़ना, उठना, बैठना, जीना, मरना, जीतना, हारना। तो बच्चों, आप देख रहे हैं इन फैलों की जिद क्या है? फैल अगर आना है तो जिद जाना होगी। जिद भी ना से खत्म होगी। अगर फैल होता लेती हो तो इस फैल की जिद क्या होगी? लेती हो की जिद देती हो। इसी तरह अगर फैल है सोता हूँ तो इस फैल की जिद क्या होगी? जागता हूँ। जी हाँ, शाबाश। अगर फैल है खरीदेंगे तो जिद क्या होगी? बेचेंगे। जी हाँ। अब ये जुमला देखिए, खिलाड़ी मुकाबले में हार गए। तो यहाँ हार गए की जिद क्या होगी? फैल अच्छी तरह से देखिए। हम कहेंगे खिलाड़ी मुकाबले में जीत गए। ठीक है बच्चों?
जुमले में अगर फ़ैल ज़माना हाल में है और हमें फ़ैल की ज़िद लिखनी हो तो हम फ़ैल ज़माना हाल में ही लिखेंगे। ज़िद लिखने के लिए गौर से जुमले पढ़ना न भूलें बच्चों। तो इस सबक में हमने फ़ैलों की ज़िद सीखी। हमने देखा कि फ़ैल जिस ज़माने में है, उसी ज़माने में फ़ैल की ज़िद भी लिखना चाहिए। अब उस्तानी फरहनाज को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।